नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan जो लगातार अपने बयानों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं और अब shivraj singh chouhan एक बार फिर से अपने बयान को लेकर चर्चा में छाते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि जब से shivraj singh chouhan के हाथों से कुर्सी गई है, देखा जा रहा है कि वे जनता से काफी ज्यादा जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। जनता के बीच जाकर वो जिस तरह के बयान देते हैं, इससे प्रदेश की जनता आज भी उन्हें अपना मुखिया मान रही है। और न केवल प्रदेश की जनता को लेकर बल्कि देखा जा रहा है कि shivraj singh chouhan जब से उन्होंने यहां पर मुख्यमंत्री पद छोड़ा है, वे लगातार तीर्थ स्थलों के दर्शन भी करते हुए नजर आ रहे हैं। 22 जनवरी को देखा गया कि shivraj singh chouhan ओरछा में एक मंदिर में जाते हैं, दर्शन करते हुए नजर आते हैं, पूजा करते हुए नजर आते हैं। और अब गणतंत्र दिवस के खास मौके पर shivraj singh chouhan कन्याकुमारी पहुंच गए। इस बात की जानकारी खुद पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए दी। इस पर एक पोस्ट साझा की। इन तस्वीरों में शिवराज अपनी पत्नी साधना सिंह के साथ नजर आ रहे हैं, जहां एक ओर दोनों पति पत्नी पर जबलपुर के हाईकोर्ट का शिकंजा कसता हुआ नजर आ रहा है। कानूनी कार्रवाई के आदेश दोनों के खिलाफ यहां पर दिए जा चुके हैं। ऐसे में shivraj singh chouhan का कन्याकुमारी जाना राजनीति को गरमाने का काम यहां पर करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल आपको बता दें कि जहां एक ओर shivraj singh chouhan के खिलाफ कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य विवेक तन्खा ने मानहानि का मामला दायर किया है, तो वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि अजय सिंह उर्फ राहुल, जो कि कांग्रेस पार्टी के ही नेता हैं, उनकी एक याचिका के बाद shivraj singh chouhan की पत्नी साधना सिंह को जबलपुर हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किया है, जिसमें 6 मार्च को उन्हें जबलपुर हाई कोर्ट को अपना जवाब देना है। और इस बीच shivraj singh chouhan का कन्याकुमारी जाना कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है। क्या shivraj singh chouhan प्रदेश की जनता के बीच अपनी उस छवि को एक बार फिर से मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं जो डॉक्टर मोहन सिंह यादव के मुख्यमंत्री बनने के बाद कहीं ना कहीं फीकी पड़ती हुई नजर आ रही है? shivraj singh chouhan ने आखिरकार क्या कुछ कहा है इस पोस्ट के माध्यम से, अब आपको वो बताते हैं। shivraj singh chouhan ने ट्वीट कर लिखा है, दिव्य आध्यात्मिक चेतना से ओतप्रोत पवित्र पावन कन्याकुमारी मंदिर में दर्शन का परम सौभाग्य प्राप्त हुआ। मां से लोक मंगल तथा मनुष्यता के शुभत्व की कामना की। मां के दर्शन से अंतस समृद्ध और दिव्य ऊर्जा से आलोकित हैं। इसके साथ shivraj singh chouhan ने एक और ट्वीट किया जिसमें वे कहते हुए नजर आते हैं भारत माता की जय। भारत माता को नमन करते हुए उन्होंने एक वीडियो साझा भी किया और कैप्शन में लिखा है, तेरा वैभव अमर रहे मां, हम हम दिन चार रहे ना रहे। तो देखा आपने कि किस तरीके से shivraj singh chouhan ने अपने इस आखिरी ट्वीट में एक बार फिर से सियासी अटकलों को बढ़ाने का काम कर दिया। जिस तरह से शिवराज ने कहा कि मां तू अमर रहे, भले ही हम रहे ना रहे। shivraj singh chouhan ने एक बार फिर से अपनी उस नाराजगी को इस ट्वीट में जाहिर कर दिया, क्योंकि विधानसभा चुनाव में नतीजे आने के बाद यहां तक कि मुख्यमंत्री पद की घोषणा होने तक माना जा रहा था कि shivraj singh chouhan ही प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन आखिरी समय में किस तरीके से पार्टी ने बड़ा खेल किया और डॉक्टर मोहन सिंह यादव को मुख्यमंत्री बना दिया। ऐसे में क्या मान लिया जाए कि एक बार फिर से shivraj singh chouhan ने इस ट्वीट के माध्यम से अपनी नाराजगी को जाहिर कर दिया है। लोकसभा चुनाव से पहले शिवराज की नाराजगी क्या कोई बड़े बगावत का रूप यहां पर लेती हुई नजर आ सकती है? क्या लगता है आपको? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खास खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए NEXT9NEWS के साथ।